गर्भवती महिला को करवा चौथ का व्रत या कोई भी व्रत या उपवास क्यों नहीं रखना चाहिए? आपने अक्सर सुना होगा कि गर्भवती महिला को व्रत या उपवास नहीं रखना चाहिए। इसका सबसे बड़ा कारण होता है कि गर्भावस्था के दौरान गर्भवती महिला का लंबे समय तक भूखा रहना गर्भ में पल रहे शिशु को नुकसान देता है। क्या आप जानते हैं शिशु तक ज़रूरी पोषक तत्व सही समय पर पहुँचने बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर महिला लंबे समय से भूखी है, वो खाना नहीं खा रही है, तो उसका बुरा असर सीधा-सीधा शिशु को होता है। इसीलिए डॉक्टर अधिकतर आपको व्रत रखने या उपवास रखने को मना करते हैं। खास तौर पे अगर आपको रखना हो करवा चौथ का व्रत, जो व्रत रखा जाता है निर्जला, अगर आप करवा चौथ का व्रत रख रहे हैं और निर्जला व्रत रख रहे हैं तो शाम होने होने तक आपकी तबीयत खराब हो जाती है, आपको चक्कर आने लगते हैं, आपको वॉमिटिंग आने लगती है, आपकी तबीयत खराब हो जाती है। इसलिए कहा जाता है कि करवा चौथ का व्रत गर्भवती महिला को नहीं रखना चाहिए। मगर आज के टाइम पे हर कोई करवा चौथ का व्रत रखना चाहता है। जब भी आप करवा चौथ का व्रत रखना चाहें तो आपको कुछ बातों का विशेष ध्यान देना होता है। सबसे ज़रूरी चीज़ होती है अपने डॉक्टर की सलाह लेना, क्योंकि हर एक महिला अलग-अलग होती है और हमारी प्रेगनेंसी भी अलग-अलग होती है। हमारी प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं है, हमारे जो बच्चे की ग्रोथ है वो सही से हो रही है या नहीं हो रही, बच्चे का वज़न सही से बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा, ये सारी चीज़ों को जानने के बाद ही आपको डॉक्टर सही सलाह देंगे कि आपको व्रत या उपवास रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। सबसे ज़रूरी चीज़, जब भी आप करवा चौथ का व्रत रखते हैं तो वो व्रत आपको निर्जला बिल्कुल भी नहीं रखना। इसी के साथ आपको सुबह उठकर सरगी ज़रूर लेनी है। करवा चौथ का जब व्रत शुरू हो तो सरगी ज़रूर खाएं और सरगी में कुछ पौष्टिक चीज़ें ही शामिल हों, कुछ ऐसी चीज़ें जो आपको पूरे दिन भर एनर्जी दे। इसके लिए आप अपने खाने में फल, ड्राई फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, दाल, रोटी, चावल, इन चीज़ों को शामिल कीजिए। ऑयली चीज़ों को अवॉइड कीजिए। इसी के साथ नारियल पानी को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए करवा चौथ के व्रत के दिन। नारियल पानी एक सुपर फूड माना जाता है। इसको पीने से आपको पूरे दिन भर एनर्जी मिलती है, आपके शरीर में पानी की कमी भी नहीं होने देता। तो करवा चौथ के व्रत के दिन आपको नारियल पानी ज़रूर लेना चाहिए। व्रत आप ज़रूर रखिए, मगर बच्चे का भी आपको ध्यान होना चाहिए। बच्चे के लिए ज़रूरी है कि उसे एनर्जी मिलती रहे। ख़ास तौर पे अगर आपकी प्रेगनेंसी का जो चौथा महीना है वो शुरू हो चुका है तो इसके बाद आपको ज़्यादा भूखा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि चौथे महीने के बाद बच्चे की जो ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से होती है। बच्चे का वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ता है, बच्चे की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है। व्रत में आप भुने हुए मखाने लीजिए, भुने हुए ड्राई फ्रूट्स लीजिए, दूध के साथ उन्हें लीजिए। इसी के साथ चाय कॉफ़ी को आप अवॉइड कीजिए, इसकी जगह पर आप ग्रीन टी ले सकते हैं, आप जो दूध है उसको ले सकते हैं, मगर आपको चाय और कॉफ़ी अवॉइड करनी है। चाय और कॉफ़ी में कैफीन होता है जो बच्चे के लिए सेफ नहीं होता। साथ ही या गैस बनाएगी, जिससे आपको प्रॉब्लम होगी। सबसे ज़रूरी चीज़, व्रत और उपवास के समय आपको ये चीज़ का ध्यान होना चाहिए कि आपका शरीर ज़्यादा ना थके। अगर आपको थकान लग रही हो तो आपको थोड़ी देर रेस्ट ज़रूर करना चाहिए। इसी के साथ भारी कपड़े आपको नहीं पहनने, भारी गहने आपको नहीं पहनने। अगर आप ज़्यादा भारी साड़ी, भारी गहने पहनेंगे तो इससे भी आपको पूरे दिन भर थकान महसूस होगी, थका थका आप महसूस करेंगे और अनकंफर्टेबल होगा। इसी के साथ अपने पेट पर हाथ रफेर के बच्चे की मूवमेंट्स को भी आपको चेक करना है। बच्चे की मूवमेंट्स प्रॉपर हैं या नहीं हैं, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना चाहिए जब भी आप व्रत या उपवास रखें। व्रत चाहे करवा चौथ का हो या नवरात्रि का हो या कोई भी व्रत या उपवास प्रेगनेंसी के दौरान रखते हैं तो आपको इन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आपकी प्रेगनेंसी का कौन सा महीना चल रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ ही Facebook पर हमें देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। कोई भी सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।